Hey guys welcome back. I hope आप लोग अपने घर में बिल्कुल ठीक होंगे और आज मैं आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ कि मेरे घर में हम डोसा कैसे बनाते हैं। वैसे हम बाहर से भी मंगवाते हैं और मैंने आईडी का डोसे का बैटर जो है उसका रिव्यू दे चुकी हूँ। चैनल पे उसकी वीडियो है तो आप जाके वो देख सकते हो। तो बिना टाइम वेस्ट किए ना हमें वीडियो शुरू करनी चाहिए और वीडियो को पूरा एंड तक ज़रूर देखना। तो यहाँ पे सबसे पहले मैंने ले ली हूँ एक बाउल जिसके अंदर मैं डाल रही हूँ पचास ग्राम छिली हुई मूंग की दाल, इसे धुली हुई मूंग की दाल भी कहते हैं और तो मैंने यहाँ पे ये ली हूँ पचास ग्राम। ये है माश की दाल, ये भी मैंने पचास ग्राम ली हूँ। मैंने जो चम्मच यूज़ की हूँ ना, वो मेरा मतलब घर में, सबके घर में अवेलेबल रहता है तो मैंने इसलिए ये चम्मच यूज़ की हूँ। और मैं आपको ग्राम्स में भी बता रही हूँ, अगर आपके पास ऐसा है चम्मच तो आप वो भी यूज़ कर सकते हो। यहाँ पे मैंने ली हूँ सौ ग्राम चावल और ये चावल कुछ ऐसे मोटे मोटे से हैं तो आपके पास जो भी चावल घर में अवेलेबल हो आप वो चावल ले सकते हो। तो ये तीनों को है ना अलग अलग बर्तनों में निकालना है। अब आप सोच रहे होंगे कि मैंने सौ ग्राम चावल क्यों ली जबकि पचास पचास ग्राम ये ली हूँ। तो डोसे के बैटर में हमेशा याद रखना है कि चावल की क्वांटिटी ज़्यादा रहेगी माश की दाल और मूंग की दाल से। तो हम तीनों को बहुत अच्छे से वॉश करेंगे और इनके अंदर पानी भर पानी भर के ढक कर पूरी एक रात के लिए छोड़ देंगे इन्हें। तो इनको है ना आपको बहुत अच्छे से वॉश करना है और एक रात के लिए आपको इसको छोड़ देना है। तो आ, मिलते हैं अगले दिन।
The next day.
तो यहाँ पे एक रात पूरी हो चुकी है और मैंने इन्हें ढक कर है ना छोड़ दी थी पानी भर के। मैं आपको दिखाती हूँ, ये है माश की दाल और ये रहा चावल। तो जब है ना आप इसको एक रात के लिए छोड़ देते हो तो ये ऑटोमेटिकली है ना थोड़े नरम पड़ जाते हैं। जैसे चावल भी है ना थोड़े मेरे नरम पड़ गए हैं, ये माश की दाल भी मेरी थोड़ी नरम पड़ गई है और ये रही मूंग की दाल, ये भी थोड़ी सी है ना नरम पड़ गई है। तो जब आप रात के लिए भर, रात भर के लिए छोड़ोगे तो वो ऑटोमेटिकली थोड़ी नरम पड़ जाएगी। अब हम क्या करेंगे, एक मिक्सी का जार लेंगे जिसके अंदर है ना हम ये सारी दाल डाल देंगे, एक एक करके डालेंगे, ठीक है, सारी एक साथ नहीं डालनी है, एक एक करके डालेंगे और इसका पेस्ट बना लेंगे। अच्छा, एक बात याद रखना कि आपको पानी बिल्कुल नहीं डालना है, इसके अंदर पानी नहीं जाना चाहिए, इसलिए मैंने छन्नी का यूज़ की थी। अगर आपसे गलती से पानी जा रहा है तो ठीक है, इसका है ना बिल्कुल आपको फ़ाइन पेस्ट बना देना है। देखो मैंने है ना पानी बिल्कुल भी नहीं डाली थी, लेकिन फिर भी ये इतना लिक्विड में बना। अगर आपने पानी डाल दिए तो मतलब ये बिल्कुल ख़राब हो जाएगा और आपका डोसा भी ख़राब हो जाएगा।
तो ये मैं इसको करीब से दिखाती हूँ आपको कि ये है ना कैसा दिख रहा है। ये है ना मैंने बिल्कुल फाइन पेस्ट पेस्ट पीसा है। इसका मतलब ज़रा सा भी बारीक से बारीक दाना आपको नहीं होना चाहिए आपके इसमें। धीरे धीरे करके है ना हम इसका भी पीस लेंगे, माश की दाल का भी और चावल का भी हम पीसेंगे। तो आपको इन दोनों के अंदर भी पानी बिल्कुल नहीं दिखाना है मतलब बिल्कुल नहीं डालना है, पानी दिखाना नहीं, बिल्कुल नहीं डालना है आपको पानी। तो मैं आपको है ना वीडियो फास्ट उसमें दिखाऊँगी क्योंकि मैंने आपको पहले ही दिखा चुकी हूँ कि मूंग की दाल कैसे होती है, कैसे पीसना है इसको। तो मैं आपको है ना अब फास्ट उसमें दिखाती हूँ। तो यहाँ पर मैंने है ले ली हूँ जार। अच्छा आपको है ना बार बार जार वॉश करना पड़ेगा। मतलब आपने अगर मूंग की दाल धो दी, अरे मूंग की दाल पीस दी, सॉरी, तो आपको फिर वॉश करना पड़ेगा, फिर माश की दाल लेनी पड़ेगी। माश की दाल जब आप पीसोगे ना तो आपका बैटर है ना कुछ ऐसा बनेगा, थिक सा। तो अगर आपका बैटर ऐसे थिक सा बने तो आपको घबराना नहीं है कि मेरा बैटर थिक सा बन गया है, मेरा बैटर ख़राब हो गया है, लिक्विड चाहिए था, नहीं। या फिर आपको पानी नहीं, ये ऐसे ही बनता है, माश की दाल का है ना ऐसा ही रहता है, तो आपको घबराना बिल्कुल नहीं है और ये ऐसे ही बनेगा। अब हम चावल का भी ले लेंगे और चावल को भी हम पीस लेंगे अच्छे से। चावल को जब आप पीसोगे तो उसका बैटर कुछ ऐसे बनेगा, बैटर नहीं मतलब ये कुछ ऐसे लिक्विड जैसा बनेगा, तो आपको इसमें भी टेंशन नहीं लेनी है। और आपको मैं तीनों है ना एक साथ दिखाती हूँ। ये है माश की दाल, मूंग की दाल तो आपने पहले ही देख चुके हो, और ये रहा चावल का। अब ना मेरे पास घर में है ये वाला बर्तन, अगर आपके पास नहीं है तो it's okay, आप कोई भी बर्तन ले सकते हो। तो मैंने है ना यहाँ पे अब है ना डोसे के बैटर में रहता है खमीर लाना। खमीर लाना बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट रहता है। खमीर से ही आपके डोसा मतलब बनता है, खमीर आएगा तो ही बनेगा। तो यहाँ पे आप चाहो तो कोई बड़ा बर्तन ले सकते हो स्टील का, या फिर आप कोई प्लास्टिक का बॉल भी ले सकते हो। तो मैं धीरे और है ना आपको फिर दोनों चीज़ को एक चीज़ के अंदर मिलाना है। या तो आप मूंग की दाल के अंदर दो चीज़ मिला दो, या तो फिर आप माश की दाल के अंदर मिला दो, या तो आप चावल के, मतलब आपको तीनों को मिलाना है और एक जान करना है। एक जान मतलब बहुत अच्छे से तीनों को मिलाना है। तो उसके लिए ना आपको बड़ा बर्तन की ज़रूरत पड़ेगी। अगर आपने छोटे-छोटे बर्तनों में माश की दाल, चावल और मूंग की दाल भिगोए हो तो आप कोई दूसरा बर्तन ले लो जिसके अंदर आप तीनों को मिला के रखो, क्योंकि खमीर आएगा तो ये ऑटोमेटिकली ऊपर हो जाएगा। तो आपको फिर बड़ा बर्तन की ज़रूरत पड़ेगी। तो यहाँ पे मैंने तीनों को अच्छे से मिला लिया है। मैंने जिसमें चावल मतलब भिगोई थी ना, वो मेरा थोड़ा बड़ा बर्तन था तो मैंने उसी में मिला दी। तो इसको ना आपको कुछ ऐसे मिलाना
ना कुछ आपको है ना ऐसे मिलाना है। देखो मैंने इतने अच्छे से मिलाई हो कि दिख ही नहीं रहा है कि वो मूंग की दाल येलो कलर की थी इसमें। तो बहुत अच्छे से मिलाना है। और अगर बीच में मेरी आवाज़ थोड़ी ख़राब आ रही है तो उसके लिए सॉरी, क्योंकि मेरी तबीयत थोड़ी ख़राब है बट मैं आपके लिए इतनी मेहनत कर रही हूँ तो फटाफट से वीडियो को लाइक कर दो। तो इसे ढककर हम एक रात के लिए छोड़ देंगे। अगर ठंडी का मौसम है तो आपको कुछ ऐसे करना है, कपड़े से ढककर, प्लेट ढककर और ऊपर कोई वज़नदार चीज़ रखनी है। गर्मी का मौसम है तो ऐसा करने की ज़रूरत नहीं है, खमीर बहुत जल्दी आ जाएगा। तो मिलते हैं कल।
Tomorrow.
तो एक दिन हो चुका है और यहाँ पे इसमें बहुत अच्छा खमीर आ गया था और ये पूरा ऊपर तक फूल चुका था। तो ठंडी का मौसम था तो इसलिए टाइम लगा इसको बनने के लिए और मेरे पास भी बहुत ज़्यादा टाइम था, इसलिए मैंने इतनी ज़्यादा मतलब मेहनत नहीं की। अगर आपको बहुत जल्दी है और आप चाहते हो कि इसमें खमीर बहुत जल्दी आ जाए तो आपको इसमें डालना पड़ेगा सोडा और सोडा आपको भर के नहीं डालना है, बिल्कुल स्वाद अनुसार जैसे सोडा डालना है मतलब वन फोर्थ टीस्पून आपको सोडा डालना होगा। तो बिल्कुल थोड़ा सा सोडा डालना है। अब मैं है ना इससे डोसे बनाऊँगी। आप चाहो तो इडली बनाओ या फिर डोसा बनाओ, जो आपकी मर्ज़ी हो आप वो बना सकते हो। तो यहाँ पे मेरे पास बहुत ज़्यादा टाइम था, जिसकी वजह से मैंने इसको दो दिन तक खींची हूँ। अगर आपके पास ना हो तो आप इसे छः घंटा भिगोने के बाद इसे मिक्सी में पीस कर इसके अंदर आप सोडा मिला सकते हो। आप ऐसा भी कर सकते हो अगर आपके पास टाइम नहीं है तो। मेरे पास टाइम ही टाइम था जिसकी वजह से मैंने ऐसा की थी। अब मेरे पास यहाँ पे पैन है जो बहुत छोटा है, जिसकी वजह से मुझे छोटा डोसा बनाना पड़ रहा है। आप चाहो तो इडली बनाओ या फिर आपके, आप जिसमें डोसा बनाते हो आप उसमें बनाओ, जो आपकी मर्ज़ी हो वो बनाओ। और मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताओ कि आपको डोसा पसंद है या फिर इडली, क्योंकि मुझे तो सबसे ज़्यादा डोसा ही बहुत अच्छा लगता है। और मैं सच बताऊँ ना, जो बात सिंपल डोसे में रहती है वो बात आ, कोई और डोसे में नहीं रहती। तो यहाँ पे मैंने दाल भी बनाई थी, तो दाल बनाना भी बिल्कुल सिंपल है। नॉर्मल जो दाल रहती है आप वो बना दो और उसमें बघार कर दो, या फिर आप बाहर से मसाला भी ला सकते हो, जो आपकी मर्ज़ी हो। तो यहाँ पे मैंने इसको डोसा बना रही थी। डोसा पैन में डालने के बाद आपको दो तीन मिनट रुकना होगा और उसके बाद इसको पलटना होगा। ये डोसा बोलो या फिर आप इसको चीला बोलो, जो आपकी मर्ज़ी आप बोल सकते हो। और सच में ये बहुत टेस्टी बना था। आप चाहो तो इसमें नमक भी ऐड कर सकते हो। वैसे कई लोग नमक ऐड नहीं करते हैं, लेकिन मैंने इसमें नमक ऐड की थी, लेकिन बिल्कुल थोड़ा सा नमक ऐड की थी मैंने, क्योंकि जब हम इसको चटनी और बाकी सब चीज़ों के साथ खाते हैं तो नमक लोग ऐड नहीं करते हैं। बट आप चाहो तो नमक ऐड कर सकते हो। मैंने इसके अंदर नमक बाद में ऐड की थी क्योंकि आ, मुझे सिंपल डोसा खाना ज़्यादा अच्छा लगता है, जैसे मैंने बताई थी। तो मैं चटनी और दाल के साथ भी नहीं खाती। तो यहाँ पे है ना मैंने धीरे धीरे करके
आ, पूरा बना ली इस डोसे से, इस बैटर से। तो कुछ यहाँ पर आई थिंक कुछ इससे बने थे, बीस चीले बने थे, बीस से पच्चीस चीले बने थे, पतले पतले और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बना था सच में। तो आप चाहो तो इसको ट्राई कर सकते हो और इस वीडियो को शेयर करो जिसको डोसा खाना बहुत ही ज़्यादा पसंद हो और अपने दोस्तों को शेयर करो। सबको शेयर करो और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो जाने से पहले लाइक कर देना और सब्सक्राइब कर देना चैनल को ऐसी वीडियोस देखने के लिए। और कमेंट ज़रूर करना क्योंकि मैं सबके कमेंट रीड करती हूँ। मिलते हैं अगली वीडियो में, जब तक आप अपना ध्यान रखो। Okay bye.